नमस्कार भारत माता की जय बंदे मात्रम बहुत ही हर्स के साथ आप लोगों को सूचित किया जा रहा है कि आज मैं आप लोगों के बीच में जो लाइब हूँ लाइब का उद्देश है सवड आजमी के कलेंडर का विमोचन जैसा कि आप लोगों को पता है हर साल हमारे संगठन के प्रदेश महासचु सूरसपसाद चोबे जी संगठन के प्रचार पसार के लिए कलेंडर छपवाते हैं और वो कलेंडर बटवाते हैं बित्रत करवाते हैं कलेंडर तो आप मूं के बीच में, मैं लाइम के माध्यम से सौड़ायमी के कलेंडर का भी मोचन कर रहा हूँ यह है सौड़ायमी का कलेंडर सौड़ायमी का कलेंडर छप गया है, आज इसका भी मोचन हुआ है और जो भी भाई कलेंडर लेना चाहे वो हम से संपर कर सकते हैं, कायाले पर संपर कर सकते हैं और हम चाहेंगे कि आप लोग अपने घर में अपने यहां जो आपके यहां ड्राइंग रूम है वहाँ पर आप गाउं में रहे रहे हैं तो जो भी आपके यहां बैठने की व्योस्ता जहां लोग बैठते हैं वहाँ पर आप संगठन का केलेंडर जो है लगाएं जिससे क्या है कि संगठन का प्रचार प्रसार होगा मैं इस लाइब के माध्यम से संगठन के प्रदेश महासुचु सुद्ध प्रचार प्रसार चोवेजी का बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि हम लोग बहुत ही कम संसाधनों में बड़ा संगहर्स करने समाज के लिए और उस संगहर्स में हमारे साथ बहुत ही मजबूती से चोवेजी खड़े हैं और चोवेजी संगठन के प्रचार प्रसार के लिए कुछ न कुछ किया करते हैं आज हमारे साथ इस लाइब में हमारे संगठन के सा समनोग और विस्ता रख ठाकुर सियोन सिंग जी है और जो हमारे संगठन का ट्रस्ट के आप महासचू भी हैं तो ये कलेंडर छपवाने का उद्देश पितना है कि आप लोग कलेंडर लेते हैं बहुत सारी संस्थाएं है प्लान किया कि हम खुद अपने संगठन का कलेंडर बनवाएंगे और उस कलेंडर को बनवा करके हर एक सवड के घर तक कलेंडर हम पूरी टाकत के साथ लगे हुए हैं मैं धन्यवाद देना चाहता हूं समाज के हर इक उस व्यक्ति का जो इस लड़ाई में हमारा साथ दे रहा है हमारा सहयोग कर रहा है और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ उन सभी संगठन के कारिकरताओं का जो बिना किसी लाव के बिना किसी स्वार्थ के नीश्वार्थ भाव से दिन रात लगे हुए हैं हमारा जो संगर्स है ये पाच साल छे साल का संगर्स है और लगाता तमाम विपरित प्रस्थतियों को फेस करते हुए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं संगठन के प्रचाथ प्रसार में संगठन को आगे बढ़ाने में और हर्मान जी के क्रिपा से आज आपका संगठन इतना आगे पहुचा है कि बहुत सारे इस्थती प्रस्थती में समाज के विपरित प्रस्थतियों में संगठन वहां पर खड़ा होता है और समाज की लडाई को मजबूती से लड़ता है तो आज कलेंडर का भी मोचन था और मेरा आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को स इस वीडियो को सेर करते हैं तो इससे होता क्या है कि जैसे मालीजे बहुत से लोग मुझे ना फालू करते हूं आपको फालू करते हैं या आप से जुड़े हैं तो जब आप अपने टाइम लाइन पर हमारी वीडियो को सेर करेंगे तो उससे उनको भी इस संगठन के बारे इसके प्रचार प्रसार के लिए इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा से अशियर करें अब हमारी संगठन के महा सचू और साथ समनुद मिस्तारक ठाकुर सिरुम सिंग जी अपनी बातु को रखेंगे आपके बीच में नमस्कार जैसा कि अवियाद्ध्यक्ची ने बताया कि आज कलेंडर का विल्मोचण हुआ है तो इस वीडियो को भी सेयर करें और दो बाते मैं भी कहना चाहूंगा कि देखिए यह जो संगठन है यह कोई मतलब ऐसा नहीं कि हम दवावना रहे हैं हमारा इससे कोई फाइदा नहीं इसमें क्या है कि अगर आप इसको मजबूत करेंगे तो आप भी उतने मजबूत होंगे देखिए मैं सुरवात से कहता आ रहा हूं कि संगठन या कोई संगठन नहीं है यह आपका सुरच्छा कवच है आप अगर कर्ण की तरह अजय बने रहना चाहते हैं आप अगर चाहते हैं कि आपको कोई मार न पाए हरा न पाए तो आप अपने संगठन को मजबूत करें संगे सकती कल्यूगे कल्यूग में संग ही सकती है आपकी आप चाहिए इतने बड़े पाभवली होंगे आपके उपर जब 10 लोग लग जाएंगे तो आपको मिटा देंगे अब ही मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सियोंजी का सियोंजी ने बहुत अच्छा कहा और मैं बात कहना चाहता हूं आप लोगों से कि जैसे हमने कलेंडर चाहिए है एक हजार के आसपास कलेंडर है यह तो बित्रित होगा ही होगा लेकिन बहुत से अशे भाई होंगे पर गोरगपूर की योकी में गोरगपूर की टीम जो है उन लोगोंने हमसे पहले कलेंडर चपवाया और कलेंडर का घर घर जाकर कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मैं गोरगपूर की टीम के जो इवा बच्चे हैं जो कलेंडर का बित्रड कर रहे हैं उन्होंने पैसे से पढ़ने वाले लड़के हैं उन्होंने पैसा इकठा के और अपने पैसे से उन्होंने सवड आजमी का कलेंडर बनवाया और कलेंडर का वो बित्रड जो है घर धर जाकर के करें हर एक बित्ती को जाकर करें को कलेंडर दे रहे हैं इस तरीके से जो ही भाय संगठन का प्रिचार करना चाहते हैं और कलंडर छपवा करके कलंडर का विद्रण करना चाहते हैं उसमें हम संगठन की जो हमारे राश्विप्ण अगर इस तरीके से संग्टन के पिशार में योगदान देना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं कि वह कुछ अपने पास से कलेंडर छपवाएं जिसमें हमारे हम उनको फार्मिड भिर देंगे और हमारे संग्टन के जो राष्क्य पदातकारी है उनके पोटो तो उसमें रहें नह है और जैसे मानी जी अगर आपका कोई है संग्टन में तो ठीक है कोई पद नहीं है तो आप सिर्फ सवर्ड आर्मी अपने पद के नीचे अपना नाम और पद के अस्थान पर सिर्फ सवर्ड़ आव्मि लिखिये और आप कलेंडर का वित्रड अपने छेत्र में करिए जिस और इससे होगा कि एक चर्चा होगी चर्चा का विशय बनेगा लोग समझेंगे सुनेंगे जो नहीं जानते हो गूगल पर यूपी पर सर्च करेंगे सवर्ड आर्मी को फिर बहुत से सारी चीज़ों जान जाएंगे स्योम जी ने कहा कि अगर आप कर्ड की तरह अजे रहना चाहते हैं तो सवर्ड आर्मी रूपी सुरच्छा कवच को आपको मजबूती देना पड़ेगा क्योंकि सवर्ड आर्मी एक संगठन नहीं बलकि सवर्डों का सुरच्छा कवच है समाज में जिन लोगों के अंदर दोईस है इर्ष्या है एक दूसरी को गिरानी की मांसिक्ता है मैं यहीं इवेदन करूँगा कि ऐसे मांसिक्ता को छोड़िए समाज के लिए लड़ने के लिए अगर कोई इवा आगे बढ़ रहा है तो इवा से कदम से कदम मिलाइए जो चीजे मैं आज कह रहा हूँ अगर आज आप नहीं समझ पाए जो चीजे हम आज समझ रहे हैं अगर आप आज नहीं समझ पाए तो आज से 5 साल दस साल बाद जब आप इन चीजों को समझेंगे ना तो सिर्फ पश्याताप के लावा आपके पास कुछ नहीं बचेगा और एक बाद मैं आपको और बता दूँ जिनको लगता है कि सर्वेश पांडे जातवादी है यह जो भी सवड आर्मी है संगठन है सवडों के लिए बोलना है सवडों के लिए लड़ना है आब आज उठाना है यह सब जातवाद है तो मैं कहना चाहता हूँ कि जातवाद क् करते हैं तो ये देश को आजाद हुए 75 साल हो गया और 75 साल से इस देश में जात के नाम पर रासन, जात के नाम पर नोकरी, जात के नाम पर चुनाओं में सीठे आरच्षित करना, जात के नाम पर सारी सुविधा व्योस्था दी जा रही है, तो क्या वो जातवाद नहीं है, क या किसी जाती समुदाय को गाली देंगे या किसी जाती समुदाय की उपरत्या जात करेंगे हमारा सवरों को संगिठित करने का उद्यस सिर्फ इतना है कि कोई हमारा सोचवर ना कर पाए हमारे उपरत्या चार ना कर पाए कोई हमको गाली ना दे पाए हम किसी जात के भी कर रहा हूं तो ऐसा कुछ भी नहीं हम किसी के विरोधी नहीं है हां हम उनके विरोधी हैं जो हमारे विरोधी हैं जो हमारा विरोध करेगा उसे विरोध झेला पड़ेगा और समाज के उन बुद्ध जीवियों से मैं इगनिवेदन करना चाहता हूं जो लोग थोड़ा सरमात प्रति हैं तो आपके प्रति है आप ब्रह्मन है आप ठाकुर है आप बनिया भूमियार है तो आपके प्रत्र लोगों ने पहले से धारडाय बना रखी है अब आपको अपने बचने के लिए संग्टित होना पड़ेगा बहुत सारे संग्ठाने इस डेस में जो खुल करके हमको गालिया देते हैं हमारे समाज को गालिया देते हैं सरवेश पांडे और सवड़ आर्मी ने आज तक कभी किसी जाती समुदाय को गाली नहीं दिया है किसी को कभी टार्गेट नहीं किया है आज तक आप मेरी कोई एक ऐसी वीडियो कोई एक ऐसा पोस्ट दिखा दीजिए जिसमें किसी दलित के उपर हमने अत्याचार किया हो या किसी अन्य जाती विरादर को गाली दिया हो या किसी को हमने टार्गेट किया हो या किसी को धंकी दिया हो हाँ मेरी वो वीडियो जरूर आपको मिलेंगे जिसमें किसी समाज के नेता ने किसी समाज के विक्ती में मैंने समाज को गाली दिया तो उसको समझाया है मैंने उसको चेतावनी मैंने दिया है और हाँ अगर कोई गाली देगा तो उसको समझाओंगा भी चेतावनी भी दूँगा और उचित पड़ेगा तो उसको दंड भी दूँगा तो ये सब चीजे जातवाद रही है, जातवाद का उद्देश है, जातवाद का मतलब है किसी दूसरे जाती के प्रतिहीन भावना रखना अपने मन में, अपने जात की बात करना जातवाद नहीं है, और एक बात आपको बता कूँ, आज सवरों के सामने कोई विकल्प रही है सवड के सामें सिर्फ दो विकल्प है, सवड या तो लड़ेगा या तो सवड मरेगा, जिनकी आखे आज खुल नहीं रही हैं, उनको एक बार 10 मिनिट फोन मोवाईल अलग साइड में रख करके सोचना चाहिए, कि आज से 50 साल पहले आपके बाप दादाओं की क्या इस्तती थ करते हैं, तो क्या अकेले अंबेटकर जी देश में आरचर लागू करवा लेते हैं, आप बताइए, अगर हमारे बाद जादा उस सवे सतन में उनका सहयोग ना करते हैं, उनका सपोर्ट ना करते हैं, तो क्या अकेले अंबेटकर जी देश में आरचर लागू करवा लेते है यह दुर्भार गया इस देश का और ऐसी चीजों को खतम होना चाहिए ऐसी व्योताओं को खतम होना चाहिए देश हमारा हम बिश्ट राष्ट की कलपना करते हैं हम भारत को बिश्ट गुरू बनाना चाहते हैं हम भारत को अमेरिका से इंग्लेंड इसे और चाइना से आगे लेकर जाना चाहते हैं तो एक बाद मेरे भाईयों बता दू यह आरत्षड के बैसाखी के बलपर कभी संभोव नहीं हो पाएगा अगर आप चाहते हैं कि देश विश्व गुरू बने आप चाहते हैं कि अमेरिकार का भी बाप भारत बने तो भारत से अजाक्यत आरत्षड ख आरत्षड गिश्श नहीं हो एक